आज बना रहे हैं अपन हों मेट चीवडा इसके लिए आपन जो आपन पोहे बनाते हैं यह वही पोहे ले रही हूं मैं उसको फ्राइ कर लेंगे पडाई में मैंने तेल गरम रख दिया है सबसे पहले मौंफली के दाने ले रही हूं मैं एक बाउल घर के एक बाउल मौंफली के दाने इसको फ्राइ कर लेते हैं तेल मैंने पहले से घरम रख जाता तो फटा फट फ्राय हो जाएंगे ताने फ्राय हो रहे हैं जब तक यह मैंने एक बाउल लिया है नारियल इसको टुकड़ों में काट लिया है एक छोटा बाउल लिया है करी पत्ता यह आठ से दस हरी मीच और और यह थोड़ ऐसे मक्के के पोहे यह वाले यह पोहे तलके डालेंगे अपने दाने भी प्राय हो रहे हैं दाने अपने क्रेक होने लगे समझो हो गए दाने अपने फ्राय हो गए हैं इसको निकाल ले रहे हैं पर दो सिकेंड और थोड़ा सा इस चलनी में निकाल रही हूं जिसे एक्स्ट्रा जो भी तेल होगा निकल जाएगा जाएगा दाने अपने प्राई हो चुके हैं अब मैं पोहे डाल रहे हूं आज ये इसकी मैंने फूली रख रखी है मैं चल्ली में डाल के डाल रहे हूं फटा फट हो जाए इससे इस प्रकार अपन पूरे लेते हैं करीब 500 ग्राम पोहे मैंने तल लिये हैं अब अपन प्लेक्स करेंगे मक्का के पोहे इस चीवड़े में मक्के के पोहे भी पोह टेस्ट लगते हैं कुछ प्रकार शुआ हुआ है कि अदर तर लेते हैं अपन अपने मक्के के पोहे आए अब इसको तेल को कम कर लेते हैं इतना सरा तेल तलेंगे तो नारियल की खुश्बू आएगी तेल जरास हरे ने दिया बागी निकाल लिया है अब इसमें जो एक बाउल नारियल काटा है ना उसको फ्राइ कर लेते हैं अब इसमें अपना प्राउन हो गया है अब इसमें अपन करी पत्ता अपना अब इसमें अब पन करी पत्ता अच्छे से प्राई करना है इसको भी अच्छे पोड़े से कड़क हो जब तक प्राई करना है यह करी पत्ते भी अच्छे कड़क हो गए है इंको निकाल लेते हैं अपर मैं तेल थोड़ा सा और कम कर रही हूं अब इसमें अपन फोड़ी से पर्मल डाल के वह करेंगे कड़ाई अपनी गरम है यह अपने पर्मल आते ना खाने माले करेंगे क्योंकि इसम में थोड़े से यह सील जाते हैं कि दो सेकेंड इसको भूंते हैं अच्छे गरम हो गए अपने को गरम करना है जिससे इसके सेला पन निकल जाए यह अपन खाली कर रहे हैं अब इलकुल तोड़ा सा तेल डाल रही हूं और उसमें अपना हरी मिर्च पूनेंगे आज तेश करियो और यह जो हरी मिर्च काटी ना यह हरी मिर्ची फ्राइट करें हरी मिर्ची को अच्छे क्रिस्पी होने तक तल यह अपनी हरी मिर्च भी अच्छे से तल गई है कड़क हो गई है इसको निकाल रही हूं में मिला देते हैं मसाला बनाते हैं अब अपनी सका मसाला बनाते हैं करीब एक बाउल शक्र लें क्योंकि 600 ग्राम पोहे हैं 200 ग्राम मक्के वाले पोहें मुम्पली के दाने हैं 500 ग्राम अब अपने इसमाँ डाल रहे हैं कि आधी चम्मच टाटरी एक चम्मच काला नमक एक चम्मच हल्दी पाउडर हल्दी डालो तो आपके इच्छा पे यह कबी कर सकते हो और यह एक चम्मच भरके छाल नमक बहुत तीक ही है फिर भी डाल के देख लेसे अगरकम ज्यादा होगे तो फिर बार में मिक्स कालेंगा इसको पन इसमें नमक रहे गया है तो टेस्ट के हिसाब से नमक इसको मैं मिक्सर में चला लेती हूँ यह मिक्सी में मैंने मसाला पीस लिया है और यह मैं थोड़ा सा डालती हूँ थोड़ा सा रोक लेते हैं मिक्स करके देख लेते हैं आप लोग शकर नहीं खाते तो शकर भी स्कीप कर सकते हैं पर घर का बहुत सस्ता पड़ता है बहुत टेस्टी बनता है और बहुत कम क्वांटिटी में बहुत कम खर्च में देखो कितना सारा बन गया है मुझे लग रहा है पूरा लग जाएगा पूरा लग जाएगा यमी चिवडा बन के तयारे इसमें सारे मसाले और शक्कर और नमक आपके टेस्के साब शक्क नहीं खाते हैं तो is skip करें बागी बहुत सिम्पल बहुत कम चीजों से बनने वाला चिवडा बन के तयारे एंजॉई करें झांक यू